हेलो दोस्तों, आप सभी का the E Nub पर स्वागत है। मैं Vishwajeet Singh. दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं BA programme 2nd year human rights का लेसन 18, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम स्टॉकहोम से बाली तक। दोस्तों, ये लेसन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसके अंदर हम पर्यावरण कार्यक्रमों के बारे में बात करने वाले हैं, पर्यावरण सम्मेलनों के बारे में। इसके अंदर में कौन कौन से सम्मेलन हुए, किस प्रकार से किए गए, कहाँ पे किए गए, क्या सन था, क्या डेट था, कारण क्या था, ठीक है, उनका उद्देश्य क्या था, मोटो क्या था, घोषणा पत्र क्या था, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे। जो इस लेसन के अंदर में क्वेश्चंस बनते हैं वो दो तरह से बनते हैं। पहला, किसी भी सम्मेलन को लेकर टिप्पणी बेस होगा जो 10 नंबर का आता है, ठीक है, टिप्पणी बेस जिसके अंदर में किसी भी एक सम्मेलन का ले लिया, जैसे मान लो बाली सम्मेलन, एग्जाम्पल के लिए बाली सम्मेलन का आ गया कि बाली सम्मेलन कहाँ हुआ, ठीक है, बाली सम्मेलन क्या है इसके बारे में बताओ, टिप्पणी के लिए आ गया तो 10 नंबर का ये हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है जो 20 नंबर का होता है, जो किस प्रकार से पूछा जा सकता है। जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता है इस चैप्टर के अंदर में कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र के द्वारा पर्यावरण के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या कदम उठाए गए, ठीक है, समझ में आता है। मतलब संयुक्त राष्ट्र के द्वारा पर्यावरण के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या कदम उठाए गए ये बताइए। तो जितने भी स्टॉकहोम से लेकर बाली तक जितने भी सम्मेलन हुए सबको बता देना है, सबको डिटेल थोड़ी थोड़ी दे देनी है, आपको अच्छे खासे नंबर बन जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह के दो तरह के क्वेश्चन हम बात करने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, अगर हम किसी तरह का सम्मेलन कर रहे हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है, ठीक है, कोई कारण होगा तभी ना हम कर रहे हैं। तो उसकी चुनौतियाँ क्या थी, क्या कारण था, क्या प्रॉब्लम थी जिसके कारण से हमें ये सम्मेलन करने पड़े, इसके उसको भी हम जानेंगे, ठीक है। इसको भी लेकर ये भी क्वेश्चन बन जाता है कि पर्यावरण की क्या चुनौतियाँ हैं, ठीक है, क्या वो कमियां हैं, क्या चुनौतियां हैं, किस कारण से हमें सम्मेलन करना पड़ा, इस तरह से आ जाती है क्वेश्चन, पर्यावरण की चुनौतियाँ बताइए, तो वो भी हम बात करेंगे। तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर कोई भी आपका फ्रेंड है जो BA programme first second third year किसी भी ईयर में पढ़ रहा है, history, political, globalisation, human rights, कुछ भी है आपके पास, उनके पास है, जो भी सब्जेक्ट है, हमारे चैनल पे videos अवेलेबल है, ठीक है, आप उन्हें शेयर कीजिए। और प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपका एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेट होते हैं कि यार और वीडियो बनानी चाहिए, और अपनी मेहनत करते हैं कि यार ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लेकर आएँ, ठीक है, और आप तक पहुँचाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचे। हमारा मोटिव कुछ और नहीं है, हम चाहते हैं कि हमारी जो वो आवाज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ठीक है। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले देखते हैं, जैसे कि कहा जा रहा है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, मतलब ये जो भी चीज़ें जितनी भी पर्यावरण कार्यक्रम किया गया तो सबसे ज़्यादा मतलब जो मेन लीडर कौन था, तो संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व में हुआ। सारा कुछ को लीड किसने किया, संयुक्त राष्ट्र संघ ने किया। स्टॉकहोम सम्मेलन को पहला पर्यावरण संरक्षण सम्मेलन के तौर पर जाना जाता है, ठीक है। स्टॉकहोम सम्मेलन जो सबसे पहले किया गया था, सब पर्यावरण के लेकर सबसे पहले। सभी सम्मेलनों का मोटिव क्या था, तो सभी सम्मेलनों का मोटिव एक ही था कि सतत विकास करना। सतत विकास मतलब क्या होता है, सतत विकास मतलब टिकाऊ विकास, ठीक है। सतत विकास करना मतलब टिकाऊ विकास, ऐसा विकास करना, पर्यावरण को इस तरह से संरक्षण करना कि कोई चीज़ आज हम यूज़ कर रहे हैं वो आने वाले कल के लिए भी हो, परसों के लिए भी हो, और आने वाली पीढ़ियों के लिए, मतलब लंबे टाइम के लिए, लॉन्ग जन लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए वो चीज़ रहे, ठीक है, लॉन्ग टाइम चीज़ों के लिए वो ठहरे, इस तरह के विकास करना इसके मेन जोर दिया गया, ठीक है। समझ में आता है? स्टार्ट करते हैं वीडियो आज की। तो सबसे पहला जो हमारा टॉपिक रहेगा पर्यावरण की चुनौतियां, ठीक है, चैलेंजेस क्या आते हैं पर्यावरण के सामने। तो मेन चैलेंजेस आता है इसके अंदर में ग्लोबल वार्मिंग का। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, मतलब भूमंडलीय ताप, जो पृथ्वी का तापमान बढ़ जाना। बढ़ने का कारण क्या होता है कि जब हम पेड़ काट रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ काट रहे हैं, तो उसके कारण से पेड़ क्या करते हैं, पृथ्वी को ठंडा रखने का काम करते हैं। पेड़ काट रहे हैं तो गर्म होगा धीरे धीरे, तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम के तौर पे देखी गई। इससे भी कई तरह की बीमारियाँ आती हैं, ठीक है, पानी का लेवल घट जाता है, ठीक है, बेमौसम बरसात जैसी, मतलब अलग अलग तरह की बारिश ना होना, अलग अलग तरह की प्रॉब्लम इससे रिलेटेड होती है, ठीक है। तो ग्लोबल वार्मिंग का बढ़ना पहला चुनौती माना गया, जिसके कारण से अगर कम करने का तरीका क्या है भाई, पेड़ लगाओ, जंगल बचाओ, ठीक है, जो भी इससे जुड़े हुए जीव हैं उनको बचाओ, अपने आप सारा कुछ ठीक हो जाना है। समझ में आता है? जलवायु परिवर्तन, दोस्तों जलवायु परिवर्तन का आपने भी बहुत बार फील किया होगा कि यार सच में जलवायु परिवर्तन हो रहा है हमारे आसपास में। गर्मी के मौसम में, जो गर्मी का मौसम होता है उस समय भी ठंड का एहसास होना, ठीक है, गर्मी ज़्यादा देर तक रहना, ज़्यादा दिनों तक, मतलब जो टाइम पीरियड है गर्मी का कि दो से तीन या चार पाँच छः महीने जो भी है टाइम पीरियड, उस टाइम पीरियड से ज़्यादा टाइम तक रहना, ठीक है, ठंड लेट से आना या ठंड ज़्यादा टाइम तक रहना, ये जलवायु परिवर्तन के लक्षण है, ठीक है। आपने भी बहुत बार फील किया होगा ऐसा, अगर आप इंडिया में रहते हो या इवन किसी कंट्री में और भी रहते हो तो, ठीक है। तो इसके कारण से भी कई तरह के इफेक्ट दिखते हैं। अगर मान लो आपने कोई फसल बो रखी है, अब उस समय पे गर्मी नहीं होनी चाहिए थी और गर्मी हो रही है, ठीक है, तो आपकी फसल खराब होगी, नॉर्मल सी बात है। बरसात नहीं होनी चाहिए थी फिर भी बरसात हो रही है तो आपकी फसल खराब होगी, ठीक है, नुकसान होगा, और भी बहुत तरह के नुकसान होते हैं। तो इस तरह के यहाँ पे देखा गया, तो ये भी बहुत बड़े प्रॉब्लम के तौर पे माना गया। आगे बात करते हैं जैव विविधता का संकट। जैव विविधता क्या होता है, मतलब अलग अलग तरह के स्पीसीज होते हैं, जानवर होते हैं जो आज धीरे धीरे लुप्त होते जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हमारे समाज में से लुप्त हो चुकी हैं, ठीक है। आप अगर डिस्कवरी पे देखते हो तो अलग अलग तरह के पेड़ पक्षी के बारे में बताता है कि ये पेड़ अब देखने के लिए नहीं मिलते, बहुत कम है, ठीक है, क्यों लुप्त हो रहे हैं, या फिर हम उसका गलत यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, या फिर हम उनको मार चुके हैं, या दूसरी चीज़ क्या कि जिनके रहने का जो घर होता था वो धीरे धीरे क्यों खत्म होता जा रहा है, क्योंकि हमारी जनसंख्या बढ़ रही है। जनसंख्या बढ़ने के कारण क्या है कि यार हमें जनसंख्या बढ़ रही है तो हमें रहने के लिए जगह चाहिए, जगह के लिए हम क्या करेंगे, पेड़ काटेंगे, पेड़ काटेंगे तो क्या होगा, जंगल का खत्म होगा, जंगल खत्म होगा तो पेड़ पक्षी कहाँ जाएंगे यार, वो मरेंगे ही ना, क्योंकि वो जंगल से उनको सिर्फ रहने के लिए घर नहीं मिलता, खाना पीना सब कुछ मिलता है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें भी देखने के लिए मिलती है। तो जैव विविधता भी एक बहुत बड़ा संकट माना गया, बहुत ही बड़ा संकट, जिसमें बहुत सारे पक्षियाँ, जो पक्षियाँ होती हैं, जो जानवर हैं, मछलियाँ हैं, बहुत सारी तरह की चीज़ें जो नष्ट हो रही है, धीरे धीरे ख़त्म हो रही है, ठीक है। बहुत सारे पेड़ पौधे सब खत्म होते जा रहे हैं। ओजोन परत का क्षीण होना, ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा कि हमारे जो ओजोन परत है वो क्या करता है, रेडियो किरणों से हमें बचाता है, ठीक है। रेडियो किरणें जो होती हैं हानिकारक हानिकारक किरणें होती हैं, उससे वो बचाता है, ठीक है, ओजोन परत हमें बचाता है। और आपको पता होगा कि अंटार्कटिका के पास में ये पाया गया कि ओजोन परत की जो पर, मतलब ओजोन परत की लेयर जो है, ठीक है, उसके अंदर में थोड़ा सा छेद देखा गया, ठीक है, थोड़ा सा छेद देखा गया, जिसके कारण से ये माना गया कि ये जो किरणें हैं, मतलब वहाँ पे छेद इस तरह का प्रभाव है कि उसके कारण से बीमारी होने का ज़्यादा खतरा होता है। अगर ओजोन परत, मान लो ये ओजोन परत है, यहाँ पे सूरज की किरणें आ रही है, तो ओजोन परत क्या करता है, सूरज की किरण, हानिकारक किरणों को रोक लेता है अपने पास, ठीक है, जो हानिकारक किरणें होती हैं उनको रोक लेता है। अगर वो हानिकारक नीचे किरणें आती हैं, ठीक है, अगर किसी इंसान में पड़ती है तो उन्हें चर्म रोग और भी अलग अलग तरह की बीमारी होती है, ठीक है, मोतियाबिंद, कैंसर, त्वचा रोग, ऐसे करके बहुत सारी बीमारियां होती हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण देखा गया जिसके कारण पर्यावरण का अगर हम नुकसान पहुंचाते तो। और वो ओजोन परत में छेद क्यों हो रहा है? जो पर्यावरण अगर मान लो धरती का लेवल गर्म हो रहा है, पृथ्वी का तापमंडलीय ताप बढ़ रहा है, पेड़ पौधे काट रहे हैं, बिन मौसम बरसात हो रही है और भी अलग अलग तरह की प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके कारण से ओजोन परत पर भी इफेक्ट पड़ता है। ओजोन परत एक तरह से सुरक्षा कवच के तौर पे काम करता है। जो रेडियोधर्मी किरणें जो होती है, सूरज से निकलने वाली जो रेडियोधर्मी किरणें किरणें होती हैं, वो उस सूरज मतलब ये नीचे तक पहुंचने से बचाती है, ठीक है, उनको नीचे तक ना पहुंचे, धरती पर ना पहुंच पड़े, इससे बचाती है। समझ में आता है? और ये नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे, अलग अलग जगह पे इसका अलग अलग इफेक्ट दिखता है। इंडिया हो चाहे कहीं और भी बात करो तो हर जगह ये है, ये नहीं कि ओनली इंडिया। और जलवायु तथा भूमि प्रदूषण भी बहुत बड़ी है मात्रा में। जल प्रदूषण की बात करें तो आज हम पानी, पीने के पानी को हम सही से इस्तेमाल नहीं कर रहे, ठीक है, वेस्ट करते हैं। साथ साथ वेस्ट करने के बाद हम कूड़ा कचरा नाला जो है, जानते ही हो आप, गंगा यमुना की हाल देख रहे हो, अगर दिल्ली में रहते हो, इंडिया में रहते हो तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि आज हमारी गंगा यमुना की क्या हालत है, ठीक है। तो इस तरह की कंडीशन है जो दिखाता है कि क्या हमारे जल प्रदूषण कितना कितने बड़े स्तर पर है। वायु प्रदूषण की बात करें तो हमारे पृथ्वी, हमारे हवा के अंदर में अलग अलग तरह के गैसों का मिलना, ठीक है। जैसे कि अभी कुछ समय पहले दिल्ली जो था एक पूरी तरह से गैस चैम्बर में बदल चुका था, जहाँ पे अगर इस तरह के इलाके में रहता है कोई लोग, दिल्ली जैसे इलाके में जहाँ पे गैस चैम्बर में बदल रहा है, तो उसके कारण क्या होता है कि लोगों की आयु जो है धीरे धीरे कम होती है, ठीक है। तो इसका भी इफेक्ट पड़ता है। भूमि प्रदूषण, जो हम पृथ्वी से अब धीरे धीरे पानी सोख रहे हैं, ठीक है, तो उसका भी एक भूमि प्रदूषण के तौर पे खाद यूज़ करते हैं, केमिकल यूज़ करते हैं, जिससे हमारी अपनी जो भूमि की पैदावार बढ़ा सके, ठीक है। इस तरह से चीज़ें क्या होती है, भूमि की पैदावार बढ़ाने के लिए हमने खाद यूज़ कर लिया, पर वहाँ की जो मिट्टी वो जहरीली हो गई, वहाँ की जो उर्वरकता है वो ख़त्म हो गई मिट्टी की, ठीक है, हम उर्वरकता बची नहीं, तो इसके कारण से अलग अलग तरह के इफेक्ट दिखने के लिए मिलते हैं। तो ये प्रमुख चुनौतियाँ थीं जिसके कारण से सारे बैठक सम्मेलन किए गए। समझ में आता है दोस्तों। अब एक एक सम्मेलनों को हम देखते हैं, जो सीखते हैं क्या क्या सम्मेलन थे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, थोड़ी सी लंबी रहेगी बट एक एक वीडियो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन सभी चीज़ों का संरक्षण, जो पर्यावरण संरक्षण का आइडिया कहाँ से आता है, तो आ, कार्सन नाम के एक, राकल कार्सन नाम के एक व्यक्ति होते हैं, राइटर होते हैं, जिनकी द साइलेंट स्प्रिंग नामक पुस्तक छपती है। उसके बाद से उसके बाद से ही माना गया कि पर्यावरण संरक्षण का भाई कुछ करना चाहिए, ठीक है। मानव जाति के लिए मतलब ये संरचना है, पर पर्यावरण के प्रति भाई सगज होना चाहिए, जगना चाहिए। मानव जाति अगर आज नहीं जगेगा पर्यावरण के बचाव के लिए तो हम कभी बचा नहीं पाएंगे पर्यावरण को, ये माना गया। समझ में आता है दोस्तों। तो यहाँ पे द साइलेंट स्प्रिंग की पुस्तक जब छपी थी तो वहाँ से लोगों को समझ में आया कि ये पर्यावरण प्रॉब्लम जो है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं स्टॉकहोम सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर के बारे में, ठीक है। स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ बहत्तर, इसकी एक प्रॉपर वीडियो भी मैं डाल चुका हूँ, पीडीएफ आपके ग्रुप में मिल जाएगी और टेलीग्राम पे डली हुई है, वहाँ से ले लेना। स्टॉकहोम सम्मेलन के बारे में प्रॉपर वीडियो है, ठीक है। स्टॉकहोम सम्मेलन की बात करें तो ये पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को होता है, ठीक है, पाँच जून से सोलह जून तक चलता है, जिसके कहाँ पे किया गया तो स्वीडन के स्टॉकहोम शहर में किया गया, जिसके अंदर में टोटल एक सौ उन्नीस देशों ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया, ठीक है। एक सौ उन्नीस देशों में इसके अंदर में पार्टिसिपेट किया और इसके अंदर में टोटल छब्बीस सिद्धांतों को सुझाया गया। एक सौ उन्नीस देशों के द्वारा छब्बीस सिद्धांत सुझाए गए। छब्बीस सिद्धांतों में से एक सौ नौ सुझाव थे, सिद्धांत मतलब छब्बीस सिद्धांत और उसके अंदर में एक सौ नौ सुझाव कि भाई ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके हम बचा सकते हैं। समझ में आता है। इसी कार्यक्रम के तहत जब ये स्टॉकहोम सम्मेलन चल ही रहा था, ये पर्यावरण का पहला कार्यक्रम था, ठीक है। इसी कार्यक्रम के तहत यूएनईपी की स्थापना की गई। UNEP, United Nation Environmental Programme, ठीक है, यूएनईपी की स्थापना की गई ये दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर में, जो नैरोबी केनिया में इसका मुख्यालय है, ठीक है। इसके अंदर में अट्ठावन देश जो कंट्री थे उस समय सदस्य थे और उन्नीस सौ बयासी तक टोटल एक सौ दस पर्यावरण विभाग और मंत्री, अलग अलग देशों के एक सौ दस मतलब देशों के पर्यावरण विभाग और मंत्री उससे जुड़े हैं, ठीक है। समझ में आता है यूएनईपी से। यूएनईपी एक पहला मात्र संस्था है यूएनओ के द्वारा जो पर्यावरण से रिलेटेड सारे मुद्दे को देखता है, ठीक है, उसके लिए कदम उठाता है। इसने भी अपने भागों को सात पार्टों में बांट रखा है कि कौन सा भाग क्या काम करेगा, ठीक है। उसकी जानकारी दोस्तों आपकी पीडीएफ जो मैं स्टॉकहोम सम्मेलन वाले पीडीएफ को डाउनलोड करो, ठीक है, टेलीग्राम से, वहाँ पे आपको अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, समझ में आता है स्टॉकहोम सम्मेलन। तो स्टॉकहोम सम्मेलन के अगर उद्देश्यों की बात करें तो उद्देश्य क्या है इसके मेन, तो भाई इसका उद्देश्य था पृथ्वी के प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए उचित योजना बनाना, ठीक है, संसाधनों के पुनर्निर्माण तथा शक्ति का आवश्यक बनाए रखना चाहिए, ठीक है, कि पुनर्निर्माण करना किस तरह से हम कर सकते हैं, तत्वों का उत्सर्जन पर रोक लगाना, ज़्यादा से ज़्यादा उत्सर्जन, उत्सर्जन को रोक लगाना, ठीक है, और इस तरह से यूज़ करना कि आने वाली पीढ़ियों के लिए भी सुरक्षित रहे। ये किस तरह के कुछ मेन मुद्दों को उठाए गए हैं यहाँ पर और ये उद्देश्य रखा गया इनका, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। ये यूएनईपी हो गया, जो यूएनईपी की मैं पहले बता चुका हूँ आपको। आगे देखते हैं, अब आता है अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सुरक्षा समझौता। अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सुरक्षा समझौता क्या है इसकी बात करें तो दोस्तों इसके अंदर में जो इस यूएनईपी था इसके बारे में बात कर रहे हो कि इसके अंदर में क्या तय किया गया। उन्नीस सौ पचहत्तर में अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सुरक्षा समझौता होता है, जिसके अंदर में बात किया जाता है कि हम जंगली जानवर जो वनस्पति, जंगली वनस्पति है उनकी रक्षा करेंगे, ठीक है। इसके तहत टोटल सात संधियों को लागू किया गया, ठीक है। इसके तहत टोटल सात संधियों को लागू किया गया, जिसके अंदर में समुद्र में तेल प्रदूषण को, दुर्घटना को, दुर्घटना के मामले में हस्तक्षेप करना, ठीक है, समुद्री जहाज़ों तथा विमानों के प्रदूषण, समुद्री प्रदूषण पर रोक लगाना, कूड़ा करकट तथा अन्य समुद्री पदार्थों पर रोक लगाना, इस तरह करके टोटल सात अलग अलग सिद्धांतों को लागू किया गया, ठीक है। एक बार अगर आप बुक को पढ़ते हो तो बहुत अच्छे समझ में आएगा। नॉर्मल मैं इस वीडियो के अंदर मैं डेट और सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, क्या हम मेन पर्पस था उसका वो बताता हूँ, ठीक है दोस्तों, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए एटलीस्ट। आगे देखते हैं, आगे आता है नैरोबी सम्मेलन। नैरोबी सम्मेलन उन्नीस सौ बयासी में होता है, एटी, नाइनटीन एटी टू में होता है। नैरोबी सम्मेलन का मेन मकसद क्या था, तो नैरोबी सम्मेलन दसवीं वर्षगांठ थी स्टॉकहोम सम्मेलन के तब किया गया, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर के बाद उन्नीस सौ बयासी में दस साल बाद, ठीक है, नैरोबी सम्मेलन दस साल बाद स्टॉकहोम सम्मेलन के, जिसके अंदर में टोटल मतलब एक सौ पाँच देशों ने पार्टिसिपेट किया। ये दस मई से लेकर अठारह मई के बीच में चला। इसके अंदर में टोटल दस घोषणाएं की गई, ठीक है। और ये दो हज़ार तक मतलब सतत विकास का प्रयास किया गया। जैसे मतलब उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी में ये सम्मेलन हुआ, ठीक है, उन्नीस सौ बयासी में सम्मेलन हुआ और ये तय किया गया कि हम अपने विकास, सतत विकास के लिए जो रोड मैप है, रोड मैप है वो दो हज़ार, सन दो हज़ार तक का बनाते हैं, ठीक है, कि एक टारगेट लेके चलते हैं भाई कि सन दो हज़ार तक में हम कितना सतत विकास की ओर बढ़ पा रहे हैं, ठीक है। सन दो हज़ार तक का इन्होंने रोड मैप तैयार किया। समझ में आता है, ब्लू प्रिंट इनका जो था सन दो हज़ार तक का था। तो ये नैरोबी सम्मेलन था दोस्तों। आगे देखते हैं, आगे आता है पर्यावरण तथा विकास पर विश्व आयोग की स्थापना, ठीक है, world commission on environment, environment and development, ठीक है। इसकी अगर बात करें तो उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना की जाती है, ठीक है। उन्नीस सौ तिरासी में यूएन के द्वारा नॉर्वे के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में, ठीक है, ग्रो हार्बन्स का हार, हार्लम करके होते हैं, उनकी अध्यक्षता में ये, इसकी स्थापना की जाती है नॉर्वे के प्रधानमंत्री के द्वारा। इसकी एक रिपोर्ट आती है आर कॉमन फ्यूचर के नाम से, ठीक है, आर कॉमन फ्यूचर के नाम से आती है, जिसके अंदर में सतत विकास के बारे में पहली बार बात की जाती है। सतत विकास शब्द का यहाँ पे नामांकन हो जाता है कि भाई सतत विकास मतलब क्या, टिकाऊ विकास जो लंबे समय तक चले, ठीक है, जो चीज़ आप आज यूज़ कर रहे हो आने वाला कल पीढ़ी भी करे, आपके बच्चा, उसके बच्चा, उसके बच्चा, ऐसा करके मतलब इसके बारे में बात किया गया। सतत विकास का मुद्दा यहाँ पर उठाया गया। समझ में आता है दोस्तों? तो ये सतत विकास की बात करता है। इसके अंदर में ये भी कहा गया कि अगर गरीबी है, मतलब अगर गरीबी है किसी जगह पे, तो हम सतत विकास के बारे में नहीं सोच सकते, पर्यावरण को बचाने के लिए नहीं सोच सकते। क्योंकि अगर मान लो कोई गरीब है तो यार आप क्या योजना बनाओगे उसके लिए? आप सबसे, अगर कोई गरीब है वो जंगल से लकड़ी लेकर आ रहा है तो लाएगा ही लाएगा, नहीं लाएगा तो खाएगा क्या? तो सबसे पहले उसे उस तरह की सुविधा दो जिसके बाद उसको ये ज़रूरत ना पड़े, समझ रहे हो? तो इस तरह की बात की गई। तो अगर गरीबी है, ठीक है, भुखमरी है, बेरोजगारी है, अशिक्षिता है, अनअवेयरनेस है, तो हम कभी भी पर्यावरण को बचा नहीं सकते, इन्होंने ये कहा। जो आर कॉमन फ्यूचर था उसकी रिपोर्ट में ये कहा गया, ठीक है, समझ में आता है। उसके बाद आता है अगला मॉन्ट्रियल ओजोन परत संरक्षण संधि। इसके अंदर में ओजोन परत संरक्षण संधि की गई, ठीक है। इसके अंदर में बात किया गया, क्या किया गया कि ओजोन परत को बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। ये नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन एटी सिक्स में एटी सेवन में हुआ, ठीक है, नाइनटीन एटी सेवन में हुआ ओजोन परत के छेद को बचाने के लिए कि ओजोन परत को बचाया जा सके। ओजोन परत है क्या, अब ये समझते हैं। जैसे कि मैंने अभी बताया कि मान के चलो ये एक ओजोन परत है, ठीक है, और ये एक सूरज है, यहाँ से जो इसकी किरणें आती हैं पृथ्वी पे, तो जो खराब किरणें होती है ना, पैराबैंगनी किरण, पैराबैंगनी किरणें, जो खराब वाली किरणें होती है ना, पैराबैंगनी किरणें कहते हैं। जो खराब वाली किरणें होती हैं वो वापस चली जाती हैं, लौट टकरा कर वापस, और जो अच्छी किरणें होती हैं फिल्टर करके अंदर आती हैं, ठीक है, ऐसे पड़ती है। समझ में आ रहा है? तो अगर अच्छी वाली किरणें हमारे शरीर में पड़ती है तो उसका अच्छा इफेक्ट दिखता है। और ओजोन परत का छेद होने के कारण क्या होता है कि भाई ज़्यादा ज़्यादा रोशनी हमारी धरती पर पड़ेगी। अगर ज़्यादा रोशनी पड़ेगी, जैसे कि अंटार्कटिका में हुआ, तो अंटार्कटिका आपको पता होगा कि पूरा बर्फ़ का महाद्वीप है, तो बर्फ़ अगर पिघलेगी तो भाई बर्फ़ पिघलेगी तो पानी की संख्या बढ़ेगी। ऐसी धरती हमारे पास कम है तो धरती धीरे धीरे डूबेगी ना, तो इस तरह की प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। और गर्मी ताप, पृथ्वी का जो ताप है, भूमंडलीय ताप है, और बढ़ेगा, ठीक है। तो और अगर ये हानिकारक किरणें अगर पड़ती हैं धरती पे, ओजोन परत में छेद होता पड़ती है, तो लोगों को कैंसर, त्वचा रोग और भी अलग अलग तरह की, सॉरी, अलग अलग तरह की बीमारियां यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। तो ये यहाँ पे ओजोन परत के बारे में बात करते हैं, जिनका मतलब 1987 में इसका संधि की गई, ठीक है। अगला आता है खतरनाक कचरे के नियंत्रण पर बेसेल समझौता। ये क्या है दोस्तों? तो ये कचरे को लेकर, कचरे के निपटारे को लेकर कि किस तरह से हम कचरे का निपटारा कर सकते हैं, उसको लेकर समझौता किया गया जो 1989 में किया गया, ठीक है। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण समझौता था दोस्तों। इसके अंदर में बात किया गया, आ, मतलब इसके अंदर में हमने बात ये किया कि भाई कचरा लेकर बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको पता होगा दोस्तों कि जो विकासशील देश है उनको आजकल डंपिंग यार्ड के तौर पर माना जाता है। जो विकसित देश है वो डंपिंग यार्ड समझते हैं कि विकासशील देशों को। अपने यहाँ की जो गंदगी होती है वो विकासशील देशों में भेज दिया जाता है, ठीक है, और हम उसका निपटारा करते रहते हैं या फिर हम उससे झेलते हैं। उसके अंदर में बहुत तरह की बीमारियां और अलग अलग तरह की केमिकल्स होते हैं, ठीक है, जिनका हमारे ऊपर इफेक्ट पड़ता है, बीमार होते हैं, ठीक है। और बहुत सारे देश से हमारे भारत, बांग्लादेश जैसे देशों में आते हैं, अक्सर कचरे आते हैं और हमारे यहाँ पे भी आते हैं, बहुत सारे कचरे आते हैं। ये जो खतरनाक कचरे के नियंत्रण पर बेसल समझौता हुआ, ये 22 मार्च को इस समझौते को लागू मतलब साइन किया गया था 22 मार्च 1982 को, 1989 को, ठीक है, सॉरी 1989 को लागू समझौता किया गया था और 5 मई को इसको लागू किया गया 1992 को, ठीक है। इसको लागू करने के बाद ये तय किया गया कि यार अगर कोई भी इस तरह का कोई मुद्दा आता है, ठीक है, अगर पर्यावरण कचरे से रिलेटेड कोई भी मुद्दा आता है, जोखिम भरे कचरे आते हैं, तो उसका हम रिपोर्ट देंगे, ठीक है, रिपोर्ट आगे करेंगे, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। कचरे के अगर कोई फेंक रहा है कचरा तो उसके निपटारे का वो भी बताना पड़ेगा, भाई निपटारा कैसे करें, रिस्क कौन लेगा इसका, ये सारी चीज़ें तय करे, जवाबदेही किसकी होगी ये भी तय करे, ये सारी चीज़ें इसके अंदर बात की गई। फिर दोस्तों अगला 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 अगर सम्मेलन की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट सम्मेलन आता है Rio de janerio, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट सम्मेलन है क्योंकि दोस्तों ये ब्राज़ील की राजधानी Rio de janerio में किया गया, ठीक है। इसके मेन कारण क्या था, मतलब यहाँ पे इसको पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जाना गया, ठीक है, इसे पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है और सबसे बड़े सम्मेलन के तौर पे देखा गया, जिसके अंदर में बीस हज़ार से ज़्यादा देशों ने इसके अंदर में पार्टिसिपेट किया, ठीक है, बीस मतलब प्रतिनिधियों ने, देशों ने नहीं प्रतिनिधियों ने, एक सौ बयासी देशों के बीस हज़ार से ज़्यादा प्रतिनिधियों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। टोटल एक सौ बाईस, एक सौ बयासी देश थे, 182 कंट्रीज थी और उसके 20,000 से ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, जिससे भाई पर्यावरण को बचाने के लिए तो बहुत बड़ा सम्मेलन माना गया। ठीक है, समझ में आता है, जिसको पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जाना गया। इसके अंदर में कई सारे समझौते हुए, कई सारे दस्तावेज जारी किए गए इसके तहत। ठीक है, वो सारे इंपॉर्टेंट है, तो एक एक करके हम पढ़ते हैं। जैसे पहला आता है जलवायु परिवर्तन पर रूपरेखा संबंधित अनुबंध। इसको एक सौ बासठ देशों ने स्वीकार किया। ठीक है, एक सौ बासठ देशों ने इसको स्वीकार किया, इसके ऊपर साइन किया, जिसके अंदर में 26 अनुच्छेदों को लाया गया। ठीक है, जिसके अंदर में क्या था कि कार्बन डाइऑक्साइड का मतलब जैसे गैसें हैं उनको छेड़छाड़, मतलब ग्रीन हाउस गैस को वृद्धि हो रही है। ठीक है, गैस ग्लोबल वार्मिंग को कम करना, ग्लोबल वार्मिंग का कारण क्या है, प्रकृति को बचाना, इस तरह के, के सारे चीज़ों को लाया गया। 26 सिद्धांतों को लागू किया गया एक सौ बासठ देशों के साइन करने के बाद। ठीक है, मेन कारण क्या क्या चीज़ें थी, मेन क्या क्या चीज़ें लागू किया गया, तो ग्रीन, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन की मात्रा का सूचना प्रदान करना। अगर मान लो कोई कंट्री ग्रीन हाउस गैस का उपयोग करती है तो उसका सूचना प्रदान करेगी कि क्या मात्रा में उपयोग कर रही है। मतलब कई सारे झूठ बोलते हैं लोग कि यार मैंने तो यूज़ नहीं किया, मैंने तो कम यूज़ किया, थोड़ा सा यूज़ किया। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक आंकड़ा देना पड़ेगा कि आपने कितना यूज़ किया है। ठीक है, जलवायु परिवर्तन के तटवर्ती क्षेत्रों में जल संसाधनों तथा कृषि पर पड़ने वाले प्रभावों को योजना बनाना, के प्रति योजना बनाना, मतलब जो भी कृषि के ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है जल, जल संसाधनों के ऊपर में, जलवायु परिवर्तन वाले इलाकों में, तटवर्ती क्षेत्र में, तो उसका एक योजना बनाना कि आप किस तरह से उसको निपटोगे। ठीक है, उन इलाकों को संरक्षण प्रदान करना जो सूखे या बाढ़ से प्रभावित हैं। आपको उस इलाकों में संरक्षण प्रदान करना पड़ेगा जो बाढ़ से आ रहे हैं, बाढ़ पर जहाँ पे, या फिर जहाँ पे ज़्यादा सूखा पड़ रहा है। ठीक है, इस तरह की रूपरेखा तैयार की गई और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हर देश में वर्क करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगला अगर इसके दस्तावेज की बात करो Rio de janerio की पृथ्वी सम्मेलन की, तो यहाँ पर आता है जैव विविधता पर अनुबंध। ठीक है, जैव विविधता भी एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा रहा इसके अंदर में, जो जैव विविधता को लेकर पाँच जून उन्नीस सौ बयासी उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी टू को, पाँच जून नाइनटीन नाइन्टी टू को ये मुद्दा का समझौता मतलब हस्ताक्षर किया जाता है। ठीक है, और उनतीस दिसंबर को लागू किया जाता है। ठीक है, उनतीस दिसंबर 1993 को ये लागू कर दिया जाता है, जैव विविधता पर अनुबंध। इसके अंदर में जैव विविधता को लेकर टोटल एक सौ सतासी देशों ने समर्थन किया, 187 कंट्रीज ने समर्थन किया, जिसके अंदर में बात क्या किया गया कि भाई हम परंपरागत तौर पर मतलब वित्तीय जुटाएंगे, ठीक है, और जैव विविधता को मतलब पहचान के लिए हम लड़ेंगे और उनके संरक्षण करेंगे, आ, उसे ऐसे उपाय करने की सोचेंगे जिसके अंदर में प्रोत्साहन, लोगों को प्रोत्साहन हो, ठीक है, शोध हो, समुचित हो, सार्वजनिक क्षेत्र शिक्षा में जागरूकता हो। मेन चीज़ अगर किसी भी चीज़ को बचाने का इन्होंने ये कहा कि अगर हम किसी चीज़ को बचाना चाहते हैं, सेव करना चाहते हैं, ठीक है, सतत विकास के बारे में सोचना चाहते हैं, तो सबसे बड़ी मेन चीज़ क्या है कि जागरूकता। अगर सभी लोग जागरूक हैं तो फिर हम कर सकते हैं, अच्छे से डील कर सकते हैं, सबको बचा सकते हैं। ठीक है, उनका ये मानना था। समझ में आ रहा है, क्योंकि उन्होंने भारत का एग्जाम्पल भी दिखा, जैसे चिपको आंदोलन का था, लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, गाँव के रहने वाले लोग थे, फिर भी उन्होंने अपने जंगल को बचाया, अपने पेड़ को बचाया। ठीक है, तो इस तरह के एग्जाम्पल्स थे उनके सामने, तो जिसके कारण से लग रहा था कि हाँ कर सकते हैं। और उनका ये मेन मोटिव रहा कि अगर आपको अपना घर बचाना है, अपना जंगल बचाना है, अपना पर्यावरण बचाना है, तो मेन चीज़ क्या है, जागरूकता फैलाना, ठीक है। तो ये मोटिव के तहत तो जैव विविधता पर वर्क कर रहे थे। समझ में आता है दोस्तों। आगे बात करते हैं वन संरक्षण सिद्धांत। दोस्तों वन संरक्षण सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर में हम देखते हैं कि यार वन अगर नहीं है, जंगल नहीं है, तो आप खाओगे क्या, रहोगे क्या, कहाँ रहोगे, क्योंकि बहुत सारे फैमिलीज की जो लाइफ है वो जंगलों पे डिपेंड रहती है, ठीक है। इसके तहत भी कुछ सिद्धांतों को सुझाया गया, जो जैसे कि क्या सिद्धांत है वो देखते हैं नीचे में। तो सभी राष्ट्रों को वृक्षारोपण करना होगा, ठीक है, मतलब वृक्षारोपण करना, हरा भरा भूमि अदा करना, मतलब वृक्षारोपण के लिए प्रोत्साहित करना लोगों को, ठीक है। सांस्कृतिक ऐतिहासिक धर्मों को आध्यात्मिक महत्व देना, मतलब हर जंगल का हर कहीं ना कहीं महत्व होता है। भारत में तो स्पेशली हर जंगल हर पेड़ का कोई ना कोई महत्व है, तो उसको धार्मिक प्रोत्साहन देना, ठीक है, ऐतिहासिक प्रोत्साहन देना, आध्यात्मिक प्रोत्साहन देना, इस तरह का उन्होंने बात की गई, ठीक है। सम, वनों से संबंधित योजना, कानून, ठीक है, पर्यावरण पहलू को ऊपर वर्क करना, कार्य करना, इसके ऊपर में जोर दिया गया, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि ये इंपॉर्टेंट क्या है। लोग अपने स्वार्थ के लिए, इंपॉर्टेंस के लिए, ठीक है, सेल्फिशनेस के लिए हम पेड़ काटते हैं और उसका मिसयूज़ या कुछ भी जो भी है कर रहे हैं, ठीक है, बट हमें पता नहीं कि उसकी वैल्यू क्या है, ठीक है। अगर वो पेड़ नहीं रहेगा तो हम जिंदा भी नहीं रह सकते, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे देखी गई। अगला आता है रियो घोषणा पत्र, ठीक है। रियो घोषणा पत्र, रियो डिक्लेरेशन, ये क्या है, इसके अंदर में टोटल सत्ताईस सिद्धांतों को सुझाया गया, ठीक है। ये सारे जितने भी मैं बता रहा हूँ पॉइंट्स ना आपको, ये सारे रियो घोषणा पत्र के अधीन ही हुए थे। पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ था Rio de janerio में, उसी के तहत ये सारे अलग अलग दस्तावेज जारी किए गए। रियो घोषणा पत्र के अंदर में टोटल सत्ताईस बिंदु को सुझाया गया, जिसके अंदर में हम बात करते हैं बेसत्र बेशर्त पर्यावरण को कोई खतरा ना पहुंचे, मतलब पर्यावरण पर अपना कोई अधिकार ना जताए। विकास प्रक्रिया एक महत्वपूर्ण अंग होना चाहिए, मतलब पर्यावरण संरक्षण विकास प्रक्रिया एक महत्वपूर्ण अंग होना चाहिए। राष्ट्रों को अपने ज्ञान और तकनीक को आपस में बांटना चाहिए। अगर मान लो किसी को आइडिया मिल गया कि यार हम किस तरह से बचा सकते हैं, तो दूसरों को भी सजेस्ट करें, ठीक है। या फिर मान लो कोई प्रॉब्लम है, उसने फेस किया कि यार इस तरह से जंगल नष्ट हो रहा है, तो वो भी दूसरे से बताए कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, अगर इस तरह से चलेगा तो तुम्हारा जंगल भी बर्बाद हो जाएगा। सतत विकास के बारे में सोचना चाहिए, निर्धनता को दूर करने तथा विषमताओं को कम करने का सोचना चाहिए, अनिवार्यता मतलब एक अनिवार्यता को सोचने के बारे में सोचना चाहिए। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो इस तरह से ये टोटल रियो घोषणा पत्र वर्क करता है, जिसमें सत्ताईस सिद्धांतों की बात की गई, जिसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट सिद्धांत बताया। उसके बाद एक agenda 21 करके जारी किया गया दस्तावेज, जिसके अंदर में टोटल 21 सिद्धांतों की बात की गई, जो जिसको लेकर कार्य करने की बात की गई कि अगर हम इस पर कार्य करते हैं तो हम पर्यावरण को बचा सकते हैं, जिसमें सतत विकास की प्राप्ति के लिए विकासशील देशों का तकनीकी सहयोग प्रदान करना, मतलब तकनीक के जरिए जो विकासशील देश हैं उनको तकनीकी सहयोग प्रदान करना। जैसे भारत जैसे देश हैं जो विकासशील हैं, उनको पता ही नहीं है कि हम बचा कैसे सकते हैं, पर जो विकसित देश हैं उनके पास तकनीक है, टेक्नोलॉजी है, अगर वो हमें हेल्प करें तो हम भी अपना पर्यावरण को बचा सकते हैं, ठीक है, हम भी उसके लिए वर्क कर सकते हैं। विकास सतत विकास की प्राप्ति के लिए विकासशील देशों के तकनीकी सहयोग प्रदान करना, सतत विकास के लिए संबंध में रा, सभी राष्ट्रों के सहयोग में विधि निर्माण हेतु संधि करना, मतलब अलग अलग देशों से ना संध्या करना, ठीक है, जिससे भाई पता चले कि अच्छा पर्यावरण को आप इस तरह बचा रहे हो उस तरह, मतलब एक दूसरे से शेयरिंग कर सकें हम चीज़ें, आगे बढ़ा सकें, ये कहा गया। क्योंकि नॉर्मली ये माना गया जब पहला सम्मेलन हुआ था स्टॉकहोम सम्मेलन, तो वहाँ पे लोगों ने एक ये माना कि एक ही पृथ्वी का सिद्धांत को स्वीकार किया। एक ही पृथ्वी का सिद्धांत मतलब क्या था कि सबको ये समझ में आया कि भाई अगर आज हम नहीं लड़ते हैं, आज हम पर्यावरण को नहीं बचाते तो कल हम बचा नहीं सकते, ठीक है, इस तरह की चीज़ें थी। समझ में आता है? तो agenda 21 ये था। उसके बाद आता है सतत विकास पे जोहान्सबर्ग सम्मेलन। जोहान्सबर्ग सम्मेलन 2002 में किया गया, ठीक है, 2002 में किया गया। ये रियो सम्मेलन के 10 वर्ष बाद था, ठीक है, जिसके अंदर में क्या बात किया गया कि भाई हम किस तरह से सम्मेलन को मतलब, अ, मतलब प्राकृतिक को बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, वो बात किया गया, ठीक है। इसमें agenda 21 जो भी मैंने बताया था आपको, agenda 21 को वापस से लागू करने की बात की गई कि यार Rio de janerio में agenda 21 था, इसको वापस से शामिल किया जाए, इसको वापस से लागू किया जाए। भू गरीबी, भूख, कुपोषण, इन सबको हटाए बगैर हम हासिल नहीं कर सकते, इसके बारे में बात किया गया, ठीक है। इसके अंदर में सतत विकास के कुछ पैमाने तय किए गए, जिसमें सुशासन, सुशासन की स्थापना करना, गरीबी तथा गरीबी का अभाव से मुक्त दिलाना, ठीक है, इस तरह की चीज़ों की बात की गई कि अगर गरीबी रहेगा, सुशासन रहेगा, अच्छी व्यवस्था रहेगी, अगर गरीबी से मुक्त है तब हम पर्यावरण को बचा सकते हैं, उसके बारे में सोच सकते हैं, नहीं तो हम सब कुछ वेस्ट है, इन्होंने ये माना। समझ में आता है दोस्तों? आगे देखते हैं, आगे आता है क्योटो, Kyoto protocol, ठीक है, आपने ये वाला सुना होगा इसके बारे में, ये बहुत अच्छा सम्मेलन है। कहाँ क्या कहाँ गया, यस, ये रहा क्योटो सम्मेलन। ये जापान के क्योटो शहर में किया गया था, ठीक है। इसका नॉर्मली क्या फ्रेमवर्क था, तो 1992 में एक UNFCC, ठीक है, UNFCC के मदद से, मतलब UNFCC के गठन के बाद इसको आयोजित किया गया, जो 11 दिसंबर 1997 में इसको आयोजन किया गया, ठीक है, जापान के क्योटो शहर में। इसका मेन मोटिव क्या था कि इसने 55 देशों में इसको हस्ताक्षर किया, 55 देशों ने इसको सपोर्ट किया, हस्ताक्षर किया। 26 फरवरी 2005 को यह प्रोटोकॉल अस्तित्व में आ गया था, 26 फरवरी को ये लागू हो चुका था। बट इसको बहुत सारे देशों ने नकार दिया, जैसे ऑस्ट्रेलिया ने इसे नकार दिया, ऑस्ट्रेलिया ने इसको एक्सेप्ट करने से मना कर दिया कि मैं इसको नहीं मानता, ठीक है। तो बहुत समय तक ये उतनी ज़्यादा मतलब सुर्खियाँ में नहीं था। बाद में क्या होता है कि रूस इसको एक्सेप्ट करता है, रूस इसके लिए हस्ताक्षर करता है। उसके बाद जब रूस जैसे देश इसको सपोर्ट करते हैं तो सबके सामने आता है और सब इसको एक्सेप्ट करते हैं। Kyoto protocol धरती को बचाने के लिए, ठीक है, धरती के पुराने अस्तित्व को लाने के लिए कई सारे नियमों को निर्धारित कर रहा था, जिसमें उन्होंने इसने इसको एक नहीं एक्सेप्ट करने का रीज़न पता क्या था दोस्तों, जैसे बहुत सारे देशों ने इसको मना कर दिया था कि मैं इसको, इस सम्मेलन को एक्सेप्ट नहीं करता, जो इसकी संधि है मैं उस पर साइन नहीं कर सकता। रीज़न क्या था कि Kyoto protocol में ये आवाज़ उठाया गया कि जो भी आज हम प्रॉब्लम झेल रहे हैं उसमें विकासशील देश, विकासशील देश से ज़्यादा भागीदारी, जिम्मेदारी मतलब जो है या कारण है या प्रॉब्लम है वो विकसित देशों का है, क्योंकि जो हम जिस जो कंडीशन में आज पहुंचे हैं उस कंडीशन का एक ही जिम्मेदार कौन है, विकसित देश, क्योंकि विकसित देशों ने ज़्यादा यूज़ किया है, विकासशील देशों ने कम यूज़ किया है, ठीक है, ये माना गया।
सुन में आता है? तो ये इसके कारण से बहुत सारे देशों ने इस पर साइन करने से मना कर दिया। उसके बाद आता है एक बाली सम्मेलन, ठीक है। बाली सम्मेलन इंडोनेशिया की द्वीप, एक द्वीप है बाली, उसके वहाँ पे किया गया बाली सम्मेलन, ठीक है। बाली सम्मेलन किया गया। बाली सम्मेलन तीन से चौदह दिसंबर के बीच में रहा, 2007 के अंदर में सम्मेलन आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन के अंदर में टोटल 190 देशों के 10,000 से ज़्यादा प्रतिनिधि ने हिस्सा लिया, ठीक है। और ये जलवायु परिवर्तन के ऊपर सम्मेलन था। रोड मैप तय करने की बात की जा रही थी कि किस प्रकार से हम अपना रोड मैप तय कर सकते हैं जलवायु परिवर्तन को लेकर, ठीक है, जैव विविधता को लेकर, ग्लोबल वार्मिंग को लेकर, अलग अलग तरह के टॉपिक पे बात की गई, ठीक है, जिसमें अलग अलग तरह के हमें वो रखने थे अपने प्रतिनिधियों को, मतलब अपने विचार व्यक्त करने थे कि हम क्या कर सकते हैं, क्या कदम उठा सकते हैं और क्या कौन सा देश क्या कदम उठा रहा है। अलग अलग संधियों के ऊपर साइन किया गया, ठीक है। ये तो दोस्तों ये वाला चैप्टर आपका यहीं पे खत्म होता है। इसमें दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ, टिप्पणी बेस और एक लॉन्ग क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर का और एक दस नंबर का। जो टिप्पणी बेस क्वेश्चन होंगे उसमें से किसी भी एक सम्मेलन के ऊपर में पूछ लिया जाएगा कि ये सम्मेलन कब कहाँ कैसे हुआ, पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, दस नंबर मिलेंगे। एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा जिसमें पूछा जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण के संरक्षण के लिए uno द्वारा क्या कदम उठाए जा रहे हैं, ठीक है, या उठाए गए हैं, तो वो बताओगे सारा कुछ जो जो अभी पढ़ा बताया मैंने। तो अच्छे खासे नंबर मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, नंबर लेना आसान होता है दोस्तों, कोई बड़ी बात नहीं है, पर अच्छे से लिखो। अगर आपको वीडियो समझ में आई है तो कमेंट करके जरूर बताइए कि हाँ सर समझ में आ गई है। अगर लगता है कहीं पे कुछ डाउट है, प्रॉब्लम है, तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं दोबारा से इसके ऊपर ट्राई करूँगा, वीडियो बना दूँ। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट रहेगी यार कि हमारा एक गोल है तो उसे कंप्लीट करने के लिए प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपका एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब, एक शेयर से कई सारे बच्चों की लाइफ बन सकती है, ठीक है। आपका एक एक सब्सक्राइब, एक एक लाइक लाइक से हम बहुत सारी वीडियो के ऊपर और भी वर्क कर सकते हैं, क्योंकि जब आप एक एक लाइक शेयर कमेंट करते हो तो हम मोटिवेट होते हैं यार कि चलो और वीडियो बनानी चाहिए और अपना बेस्ट देना चाहिए। जो पीछे गलतियाँ हुई हैं उसको रिमूव करो, उसको इम्प्रूव करो और वापस से वीडियो लेकर आओ, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं दोस्तों, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for listening me, thank you for watching me, thank you so much friends, bye bye.